मेरा नाम अमित सिंह है, मैं 2009 बैच IPS officer हूँ, Madhya Pradesh काडर का। आ, मेरी जो अपनी प्रेम कहानी है वो मेरे विश्वविद्यालय इलाहाबाद विश्वविद्यालय से शुरू हुई। मेरी जो वाइफ हैं वहाँ पर पढ़ती थी और मैं ऐसे रिसर्च स्कॉलर वहाँ पर पढ़ाया करता था और वहीं से हम एक दूसरे के संपर्क में आए। कोई व्यक्ति आपको अच्छा लगता है, फील गुड देता है, तो धीरे धीरे आपको लगता है कि ये फील गुड हमें कंफर्ट जोन देगा, हमारी बेटर ऑफ बनेगी तो हमारे जीवन में और बेहतर तरीके से हम जी सकेंगे। तो ये फर्स्ट डे का कोई रिएक्शन नहीं होता। एक व्यक्ति आपको अच्छा लगता है, धीरे धीरे वो आपको कंफर्ट जोन देता है, फिर आपको लगता है कि वो हमारी अगर बेटर ऑफ होगी तो बेहतर करेगी। तो ये प्रक्रियागत चीज़ें हैं जो पूरा अपना समय लेती है। देखिए, मेरा ये कहना है कि लव मैरिज और अरेंज मैरिज दोनों का अपना एक डायनेमिक्स होता है। लव मैरिज में मुझे लगता है कि और ज़्यादा आपकी ज़िम्मेदारी होती है, क्योंकि कई बार आप समाज के स्थापित मान मान्यताओं के विरुद्ध जाके शादी करते हैं, तो आपको अपने को सही सिद्ध करने के लिए और ज़्यादा मेहनत करनी होती है और एक दूसरे के इमोशंस का ख्याल रखना पड़ता है। इमोशंस कई बार एक्सप्रेसिव नहीं रहते हैं, आपको बॉडी लैंग्वेज से समझ समझना पड़ता है और फिर प्रॉपर तरीके से रिएक्ट करना होता है, क्योंकि ये टू वे ट्रैफिक है, वन वे ट्रैफिक नहीं है। जिस व्यक्ति ने इसे समझ लिया, मैं समझता हूँ कि उसका जीवन, एक पारिवारिक जीवन जो है वो बहुत ही सफल रहता है और संतोषजनक रहता है। देखिए, इसमें ऐसा कुछ नहीं है। मेरा ये मानना है कि प्रेम करना कोई बुराई नहीं है, प्रेम करके उसको निभाना एक चैलेंज होता है, चुनौती होती है। प्रेम कोई टाइम पास चीज़ नहीं है। किसी से आपने प्रेम किया तो ईमानदारी से उस प्रेम को एक्सेप्ट करना और उसे सामाजिक मान्यता देना, जो विवाह जैसी संस्था के तौर पे हम देते हैं, उसका निर्वहन करना ही एक बड़ी चुनौती होती है। और जो व्यक्ति ये करता है, मैं मानता हूँ कि फिर उसके बाद उसकी दूसरी परीक्षा होती है कि उसको निभाना, जीवन भर उस साथ को निभाना, उस रिश्ते को निभाना, उस संस्था के जो डायनेमिक्स है उसको बरकरार रखना। देखिए, वैलेंटाइन डे में हमेशा सरप्राइज़ रहना चाहिए और सरप्राइज़ को मेंटेन करना ही बहुत बड़ा <laughs> चैलेंज होता है। अगर मैं बता दूंगा तो फिर वो सरप्राइज़ नहीं रह जाएगा। मेरा यही कहना है कि लव मैरिज जो भी कर रहे हैं, ईमानदारी से विवाह जैसी संस्था में अगर आप उतर गए हैं, विवाह कर लिया है, उसको निर्वहन करें। प्रेम करना आसान होता है, लेकिन उसका निर्वहन करना बहुत कठिन काम होता है। उसको जीवन भर उस फ्रीक्वेंसी को मेंटेन करना, उस प्यार को मेंटेन करना, उस संबंध को मेंटेन करना एक बड़ा चैलेंज होता है। इसलिए कई बार ये कहा जाता है कि प्रेम विवाह बहुत बार निष्फल हो जाते हैं। उसका एक बड़ा कारण यही होता है कि हम ईमानदार नहीं रहते।
और ये प्रेम जो है वो टू वे ट्रैफिक होता है, ये एक तरफा बिल्कुल नहीं होता। देखिए, मैं मानता हूँ कि प्रेम विवाह करने से मेरे जीवन में तो बहुत सकारात्मक चीज़ें आई। सबसे बड़ी चीज़ जिस जॉब में मैं हूँ उसमें ऐसे एस पी बहुत कम टाइम हमारे पास होता है कि हम फैमिली लाइफ को दे सकें। तो मुझे कभी इस तरह की चीज़ों में दिक्कत नहीं है। बच्चे हैं तो उनकी परवरिश भी हम जो कर रहे हैं उसमें महत्वपूर्ण रोल मेरी वाइफ निर्वहन कर रही हैं, क्योंकि मैं जिस जॉब में हूँ बिज़ी रहता हूँ, आउट ऑफ स्टेशन रहता हूँ, कई बार कई बार रात रात भर लॉ ऑर्डर ड्यूटी करनी होती है, विभिन्न तरह की ड्यूटी करनी होती है। तो जो प्रज्ञा निर्वहन कर रही हैं ऐसे वाइफ बिना कुछ अपेक्षा किए हुए, वो निसंदेह हमारे प्रेम संबंधों को या हमारे वैवाहिक संबंधों को और मजबूत बनाती है, उसको स्ट्रेंथन करती है। देखिए, टाइम मैनेजमेंट एक कला है। अगर जिस व्यक्ति ने टाइम मैनेजमेंट कर लिया उसका जीवन जो है वो बहुत सफल होता है। जिस भी क्षेत्र में जाएगा वो बहुत अच्छा करेगा। तो इस कला के लिए आपको अनुशासित होना पड़ेगा। जितना आप अनुशासित होंगे उतना ही आप समय का अच्छा प्रबंधन करेंगे, जितना ही कुशल प्रबंधन करेंगे उतनी अच्छी सफलता मिलेगी और उतना ही अच्छा जीवन आप जिएंगे। देखिए, मेरा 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 भी लास्ट अटेम्प्ट फोर्थ अटेम्प्ट में हुआ। मैं मानता हूँ कि मनोज शर्मा एक वर्ग का प्रतिनिधित्व करते हैं। मनोज शर्मा सर की जो संघर्ष की गाथा है, मेरा मानना है कि उस वर्ग से जुड़े हुए सभी सफल लोगों की वैसे ही संघर्षपूर्ण कहानी है। निश्चित तौर पे सेलुलाइट के पर्दे पर मनोज शर्मा सर की जो संघर्ष गाथा है वो आ गई है, लेकिन ऐसी बहुत सी कहानियाँ हैं, लोगों ने बहुत मेहनत की है। विशेष रूप से हिंदी माध्यम में आप UPSC क्वालिफाई करते हैं तो आपके सामने चुनौती बहुत बड़ी रहती है। आप एक छोटे कस्बे से आते हैं, छोटे स्कूल से पढ़ के आते हैं, कॉलेज से पढ़ के आते हैं, तो नेचुरली आपका जो टैलेंट है वो सही मायने में उसको परखा जाता है, उसमें निखार लाने की ज़रूरत होती है और संघर्ष और चुनौतियाँ तो निश्चित तौर पे और कैंडिडेट की तुलना में आपकी ज़्यादा होती है। देखिए, मेरा मेरा अपना दो अटेम्प्ट में प्रीलिम्स नहीं हुआ, फोर्थ अटेम्प्ट में, थर्ड अटेम्प्ट में मेंस में फेल हो गया, लास्ट अटेम्प्ट में मेरा फाइनल क्लियर हुआ। मेरा अपना ये कहना था कि मेरे अपने फादर जो थे वो बहुत लंबे समय तक सस्पेंड रहे, तो मेरा अपना एक निश्चित सैलरी मिलती थी, जीविकोपार्जन भत्ता मिलता था, सैलरी तो नहीं मिलती थी, उसमें ही मुझे सर्वाइव करना होता था। और इसके लिए मेरे लिए बेहतर यही था कि मेरे मैं अपने को सेल्फ डिपेंड करूँ, और शायद यही कारण था कि मैंने पहले U G C J R F qualify किया। उस समय जे आर एफ लगभग नौ हज़ार दो सौ तीस रुपये की छात्रवृत्ति मिलती थी। उस छात्रवृत्ति मिलने के बाद मेरा आत्मविश्वास और बढ़ा और निश्चित तौर पे जो कंसिस्टेंसी मेंटेन मैंने की इलाहाबाद के दिनों में, वो आफ्टर गेटिंग दिस स्कॉलरशिप और मेरा कॉन्फिडेंस आया और मैंने इस परीक्षा को क्रैक किया।